हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों ये वीडियो है HSSC CET से संबंधित, जो वन टाइम रजिस्ट्रेशन होता है एचएसएससी के लिए, सीईटी के लिए, ठीक है, ओटीआर जो होता है उसमें प्रॉब्लम आ रही थी क्योंकि वो फार्म क्या है Family Id से भरा जाता है। Family Id में जो डिटेल होती है वही डिटेल उसकी ऑटोमेटिकली आती है और उसी के बेस पे फार्म अप्लाई होता है। तो बहुत सारे साथियों के सीईटी में, सॉरी Family Id में मिस्टेक है, प्रॉब्लम है, आपको पता ही है, और वो जो अपडेट प्रॉब्लम है, जो मिस्टेक है वो ठीक भी नहीं हो रही है क्योंकि उन्होंने दो बार अपडेट कर लिया, क्योंकि एक बंदे की एक नाम के सामने जो डिटेल है वो हम केवल दो बार ही छेड़खानी उसके साथ कर सकते हैं, उसके बाद में आप Family Id में अपडेट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो अब बच्चों के फार्म में अभी जैसा किसी का नाम गलत है Family Id में, तो वही चीज़ क्या है, सीईटी का फार्म भरते हैं उस टाइम पे सामने आती है, गलत नाम ही आता है। तो बच्चा मेरे पास मैसेज करता है कि ताऊ जी ये प्रॉब्लम है, मेरे नाम गलत आ रहा है सीईटी में, बाद में दिक्कत आएगी, एडिट नहीं हुआ तो ये नहीं हुआ तो। तो फाइनली क्या है, Family Id में अपडेट का ऑप्शन आ गया दोस्तों। आप क्या क्या अपडेट कर सकते हैं? Father name first name, mother first name, name, father last name, mother last, last name, gender change कर सकते हैं, मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप अब आप करेक्शन कर सकते हैं। यदि आपने पहले दो बार कर ली ना अपडेट, तो भी अब आप ये, ये चीज़ें अब चेंज कर सकते हैं। जैसे आपका खुद का नाम गलत है, आपका नाम राहुल है लेकिन Family Id में गलती से आपने राहुल का कुमार लिखवा रखा था, तो अब आप उसको ठीक कर सकते हैं, ठीक है। माँ का नाम गलत है तो भी आप उसको ठीक कर सकते हैं। जेंडर गलत है, आप मेल हैं लेकिन गलती से Family Id में फीमेल हो रखा है, तो आप चेंज कर सकते हैं। जब आप, आपका, आप कैफ़े पे जाओगे या किसी भी सीएससी सेंटर पे जाओगे तो वो अपनी खोलेगा ना डिटेल, तो ये Family Id की जो वेबसाइट है मैंने लॉगिन करके, मेरे पास भी Family Id का जो पोर्टल है वो ले रखा मैंने। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, Correction Module ये आपका नया ऑप्शन है, यहाँ पे आ चुका है, जिससे आप अपनी अपडेट कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी बात है आप सभी के लिए, बहुत गुड न्यूज़ है। बहुत सारे फार्म इसकी वजह से रुके हुए थे, तो ये, ये चीज़ें हैं आप चेंज कर सकते हैं। और I hope आपको चीज़ें समझ में आई है। यदि चीज़ें समझ में आई तो वीडियो को LIKE कर दीजिएगा। इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप Knowledge TV DESI TAU YouTube channel को अभी के अभी SUBSCRIBE कर लीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।